ये आप लोगों को मैं सिखाता हूँ दो मिनट के अंदर अंदर किस तरह आप लोग बड़े टमाटर पा सकते हैं। कई लोग बहुत ज़्यादा टमाटर उगाने के चक्कर में जो जिसका फ्लावरिंग पैटर्न जो इस तरह से कुछ आता है, इसे इसके अंदर बहुत सारे फूल आते हैं तो लोग उसे लगे रहते हैं। पहला टिप ये कि आपको नहीं करे रह, रहना है ऐसे, क्योंकि जब कई बार बहुत सारे फूल खिलते हैं तो आगे वाले जो टमाटर होते हैं उनका बड़ा साइज़ आता है, पीछे वालों का साइज़ आता है बहुत छोटा या कई बार वो पकते ही नहीं है। सॉल्यूशन तो क्या है इसका सॉल्यूशन? इसका सॉल्यूशन बहुत इजी पीजी है। अच्छा, आप लोग को करना क्या देखिए, आने वाले आगे के पाँच टमाटर को आप लोग छोड़ दें, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच, और बाकी के जो ये टिप नोड है इसे इस तरह से काट दे। ऐसा हम क्यों करेंगे? क्योंकि जो ये टमाटर आते ये बहुत ज़्यादा छोटे रहते, हालाँकि दिखने में पाँच टमाटर बहुत अच्छे लगेंगे, दस आते हैं तो वो भी बहुत अच्छा एक फ़्लो में आता है। बट अगर आप बड़े साइज़ के टमाटर चाहते हैं और चाहते हैं काफ़ी आगे तक टमाटर जाए, तो इस तरह पाँच पाँच का बंच आने दीजिए और इसके अंदर फिर खूब अच्छी साइज़ के tomato आएँगे। सामने देख रहे हैं पौधे का एक्सपेरिमेंट किया है मैंने कि क्या दस इंच के पॉट में हो जाएँगे अच्छी तरह से टमाटर। तो इसके लिए भी मैं एक काम करूँगा कि जो ये छोटे-छोटे बंच आ रहे हैं मैं इन्हीं को रहने दूंगा, आने वाले ऊपर के बंचेस को काट दूंगा, जिससे कि केवल एक पौधे में जब दस दस टमाटर ही लगेंगे, ऐसा मैं अज्यूम करके ग्रो कर रहा हूँ, तो उसके साइज़ थोड़े अच्छे आएंगे। बट अगर मैंने पौधे को बढ़ने दिया तो इसके अंदर बहुत सारे टमाटर इतने छोटे-छोटे आएंगे जो कि किसी काम के नहीं होते। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, आपको हर एक पौधे के साथ ही करना है कि उसके अंदर दस टिप रोड ले, सॉरी दस फ्लावर ले, बाकी सबको इस तरह काट के फेंक दें। तो चलिए जानते हैं कि हम और क्या-क्या कर सकते हैं बड़े टमाटर उगाने के लिए। बड़े टमाटर के लिए ये चीज़ होना बहुत ज़रूरी है कि जो आपने पौधे के बीज लगाए हों टमाटर के, वो भी बहुत अच्छे क्वालिटी के हों, क्योंकि जैसे माँ बाप होते हैं वैसे ही उनके पेरेंट्स होते हैं। मेरे कहने का ये मतलब है कि जिस तरह के फिर बीज होंगे, बीज के ऊपर डिपेंड करेगा कि जो आपका फ्लावर, जो आपके फ्रूट बनेंगे वो किस तरह के फ्रूट बनेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने यहाँ पे ब्रोकली उगाई, बट अगर मैं ये अज्यूम करूँ कि मुझे नहीं, मुझे वाइट मिलेगी, बट वाइट नहीं मिलेगी क्योंकि मैंने बीज ही ग्रीन के लगाए हैं। तो ये कुछ बेसिक टिप्स है, अगर आप ध्यान रखोगे तो एकदम बहुत मदद मिलेगी आपको ग्रो करने में कोई भी पौधा। तो बीज और पौधे के अंदर ज़्यादा फूल नहीं आने देना, क्योंकि वो आगे चल के प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। और टाइम टाइम पे जैविक ह्यूमिक एसिड का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जो एसिड बनता है बहुत अच्छा रहता है पौधे के लिए और पौधे में बहुत जल्दी फ्लावरिंग फ्रूटिंग करता है, सॉरी कराता है। साथ ही साथ आप लोग पौधे में पंद्रह से बीस दिन में ऐसे गार्डन कंपोस्ट भी डाला कीजिए और ऊपर की हो सके तो थोड़ी मिट्टी भी इसकी रूट्स के पास चढ़ाइए। तो अगर ये कुछ बेसिक से टिप्स अगर आप लोगों ने फॉलो किया तो बहुत अच्छी यकीनन आपको लोगों को फ्लावरिंग और फ्रूटिंग मिलेगी। तो बताइए कैसा लगा वीडियो।